Varun dhawan की मच अवेटेड film bhediya इस हफ्ते रिलीज हो चुकी है। film के पहले दिन के कलेक्शंस जो है वो डिसेंट है film के हिसाब से, लेकिन अगर कंपेयर किया जाए Ajay devgn की Drishyam 2 से जो लास्ट फ्राइडे रिलीज हुई, उसके कंपैरिजन में bhediya पीछे रह गई है। जहां एक तरफ Ajay devgn की film दृश्यम को 50 करोड़ के बजट से बनाया गया और film आज आठवें दिन पर 112 करोड़ कमा चुकी है। वहीं बात करें bhediya की तो इस film को 60 करोड़ के बजट से बनाया गया है और पहले दिन की कमाई साढ़े सात करोड़ रुपए है, जिसे अच्छा भी नहीं कह सकते हैं और बुरी भी नहीं है। हालांकि ये तो bhediya का पहले दिन का कलेक्शन है, दृश्यम ने तो पहले ही दिन 15 करोड़ पार की कमाई की थी। इसके अलावा भेड़िए के पहले दिन की कमाई और दृश्यम के आठवें दिन की कमाई की बात करें तो उसमें भी दृश्यम आगे रही है। जहां varun dhawan को बॉक्स ऑफिस पर साढ़े सात करोड़ रुपए मिले हैं, वहीं Ajay devgn की film Drishyam 2 अपने रिलीज के आठवें दिन भी बॉक्स ऑफिस पर 8 करोड़ रुपए कमाने में कामयाब रही है और लगातार film जो है वो बनी हुई है। वीकेंड अब शुरू हुआ है, आज सैटरडे है, कल संडे है। माना जा रहा है कि फुटफॉल्स और ज़्यादा होने वाले हैं और दृश्यम लोगों को पसंद आ रही है। बट we hope कि varun dhawan जो bhediya से एक अलग तरह की film लेकर आए हैं वो भी कुछ अच्छा करे।